हे गाइस, कैसे हैं आप सब? तो Infinix Hot 10 के सक्सेस के बाद हमारे पास नया स्मार्टफोन Infinix Hot 10 Play आ चुका है, जो कि सिर्फ 8500 की प्राइस में आपको काफी अच्छी स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड करता है। आज इस वीडियो में मैं आपको 40 से ज्यादा ऐसे अमेजिंग फीचर्स बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप इस फोन को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा देखेगा, मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला अमेजिंग फीचर इस फोन का है 360 डिग्री फ्लैश लाइट। मैं आपको बता दूं कि इस फोन में आपको फ्रंट और रियर दोनों तरफ फ्लैश देखने के लिए मिलता है और अगर आप फ्लैश के ऊपर लॉन्ग टैप करते हैं तो यहां पर एक अमेजिंग फीचर आपको 360 डिग्री फ्लैश लाइट का मिलता है। इसको अगर आप टैप करेंगे आप देख सकते हैं फोन की रियर फ्लैश और फ्रंट फ्लैश दोनों एक टाइम पर ऑन हो चुके हैं। दोस्तों, दूसरा अमेजिंग फीचर यहां पर कंट्रोल सेंटर में आपको व्हाट्सएप मोड का मिलता है। अगर आप इस मोड को एनेबल करेंगे तो फोन का जो इंटरनेट है वो सिर्फ व्हाट्सएप के लिए यूज होगा, बाकी कोई भी एप्लीकेशंस के लिए फोन जो है वो इंटरनेट को यूज करने नहीं देगा। तो व्हाट्सएप के लिए आप बेहतर नेटवर्क ले सकते हैं अगर आप किसी टाइम पर इंपॉर्टेंट व्हाट्सएप का कुछ काम करना चाहते हैं। इस फोन में अगर आप किसी भी एज से इस तरीके से स्वाइप करके होल्ड करते हैं तो आपको यहाँ पर एक स्मार्ट पैनल देखने के लिए मिलता है। इस स्मार्ट पैनल में आपको डायरेक्ट कुछ एक्शन के शॉर्टकट्स मिल जाते हैं, जैसे स्क्रीनशॉट आप कैप्चर करना चाहते हैं या फिर फोन को लॉक करना चाहते हैं। उसी के साथ ऐप्स के शॉर्टकट्स आपको मिल जाते हैं जिसको आप एडिट कर सकते हैं, अपनी मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो काफी अमेजिंग फीचर है अगर आप शॉर्टकट्स इस फोन में यूज करना चाहते हैं। इस फोन में आपको डार्क थीम का ऑप्शन भी डायरेक्टली एक टोगल की तरह यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप डार्क थीम के ऊपर क्लिक करेंगे तो फोन जो है वो सिस्टम वाइड डार्क मोड में चला जाएगा, मतलब कि जो भी एप्लीकेशंस फोन में डार्क मोड को सपोर्ट करेंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर कंट्रोल सेंटर अगर आप देखेंगे, सेटिंग्स में अगर आप चले जाएंगे या फिर डायलर में अगर आप चले जाएंगे, ये सारी चीजों में डार्क मोड ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। इस फोन को अगर आप कस्टमाइज करना चाहते हैं तो भी काफी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके यहाँ पर एक्स थीम के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर काफी अमेजिंग थीम्स, वॉलपेपर्स, फोन्ट्स और आइकन्स डाउनलोड करने का आपको ऑप्शन मिलेगा। फ्री में आप डाउनलोड कर पाएंगे और यहाँ पर ही आपको फोन्ट्स डिफरेंट डिफरेंट चूज करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप मेनू के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर भी काफी इंटरेस्टिंग सेटिंग्स हैं, जिसके पहले आपको अपीयरेंस सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है। अगर आप आइकन के साइज को चेंज करना चाहते हैं, बड़ा या छोटा करना चाहते हैं, वो चीज आप कर सकते हैं। उसी के साथ ग्रिड साइज अगर आप चेंज करना चाहते हैं, एक फोल्डर में आपको आइकन के कितने कॉलम्स बनाने हैं, फोल्डर का जो थंबनेल है उसके ऊपर कितने आइकन्स को शो करना है, ये काफी सारी चीजें आप अपीयरेंस सेटिंग्स में से चेंज कर सकते हैं। उसी के साथ यहां पर आपको जेस्चर सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर slide up, slide down, slide up with two fingers, slide down with two fingers या फिर रोटेट विद टू फिंगर्स, ऐसे बहुत सारे जेस्चर्स की मदद से डिफरेंट एक्शंस परफॉर्म करना चाहते हैं तो वो चीज आप यहां पर सेटअप कर सकते हैं। उसी के साथ यहां पर और भी काफी सारी मेनू सेटिंग्स आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर आप अदर सेटिंग्स में जाएंगे तो यहां से आप जीरो स्क्रीन बंद कर सकते हैं और एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहां पर ब्लर का भी है, मतलब कि जब भी आप कोई फोल्डर को ओपन करते हैं तो ये जो बैकग्राउंड का वॉलपेपर है उसको ब्लर आप करना चाहते हैं या नहीं, ब्लर को अगर आप एनेबल करते हैं तो काफी अमेजिंग सा इंटरेस्टिंग सा इफेक्ट आपको मिलता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे इस फोन में होम स्क्रीन से अगर आप नीचे की तरफ स्वाइप करते हैं तो डायरेक्टली आपको एक ग्लोबल सर्च का ऑप्शन मिलता है। मतलब कि फोन में कहीं भी अगर आप सर्च परफॉर्म करना चाहते हैं, फाइल मैनेजर, ऐप्स, सेटिंग्स, हर जगह पर सर्च जो है वो आप यहाँ पर परफॉर्म करके कर सकते हैं। इस फोन में इजी होम स्क्रीन एडिटिंग का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। मतलब कि होम स्क्रीन के ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं और काफी सारे आइकन्स को एक ही बार में मूव करना चाहते हैं तो आप सब आइकन्स को एक बार में इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद उनको पिक करके यहाँ पर कहीं भी छोड़ सकते हैं। तो काफी सारे आइकन्स को आप एक बार में मूव कर सकते हैं। एक अमेजिंग ऑप्शन जो इस फोन में आपको देखने के लिए मिलता है वो है फ्रीजर मोड का। यहाँ पर आपको होम स्क्रीन के ऊपर ही ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अंदर अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को डाल देंगे तो वो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में कभी भी नहीं चलेगी। बेसिकली उस एप्लीकेशन को जितना टाइम आप यूज करोगे उसी टाइम वो एप्लीकेशन एनेबल रहेगी, उसके बिना बैकग्राउंड में आपका कोई भी यूसेज वो नहीं कर पाएगी। इस फोन में आपको इंस्टेंट ऐप्स का ऑप्शन भी मिलता है। अगर आप ऐप ड्रॉअर में जाएंगे तो यहाँ पर आपको इंस्टेंट ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। बेसिकली बहुत सारी गेम्स और ऐप्स को बिना इंस्टॉल किए आप अपने फोन में यूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप पेटीएम के ऊपर क्लिक करेंगे, मैंने इस फोन में पेटीएम इंस्टॉल नहीं कर रखा, लेकिन एक तरीके का ऐप जैसा इंटरफेस ही आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं और जो भी करना चाहें वो पेटीएम का काम यहाँ पर कर सकते हैं। इस फोन में आपको डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग का फीचर भी मिलता है, जिसका मतलब है कि अगर आप वाईफाई पर कनेक्टेड हैं आप हॉटस्पॉट को ऑन करके इस वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप अपने वाईफाई का पासवर्ड किसी को नहीं बताना चाहते या फिर अपने फोन को एक वाईफाई एक्सटेंडर की तरह यूज करना चाहते हैं, उन दोनों ही केसेस में ये ऑप्शन काफी ज्यादा हेल्पफुल है। अगर आप एक वोल्टी इनेबल्ड सिम यूज करते हैं तो आप इस फोन में नेटिव वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं। अगर आप कोई भी रैंडम नंबर डायल करेंगे तो यहाँ पर डायलर में डायरेक्टली आपको वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। उसी के साथ वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन भी आपको मिलता है, जिसको एनेबल या डिसेबल करने के लिए आप सेटिंग्स में SIM card and mobile network के अंदर सिम कार्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर नीचे आपको वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। डायलर के अंदर ही अगर आप यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके सेटिंग्स में जाते हैं और यहाँ पर एडवांस्ड में जाते हैं तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको फ्लिप टू साइलेंस का मिल जाता है। इस ऑप्शन को अगर आप एनेबल करेंगे और आपको कोई फोन आ रहा है, आप डायरेक्टली अपने फोन को फ्लिप करके रख सकते हैं और फोन ऑटोमेटिकली साइलेंट मोड में चला जाएगा। मतलब जो भी कॉल आ रही थी वो ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाएगी। तो इस चीज को आप यहां से एनेबल कर सकते हैं। इस फोन में दोस्तों कॉल रिकॉर्डिंग, हालांकि आपको ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर नहीं मिलता, लेकिन जब आप कोई कॉल कर रहे हैं उस टाइम पर आप किसी कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आपको डायलर में यहां पर ये रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलता है। हालांकि एक प्रॉब्लम है, अगर आप इस ऑप्शन की मदद से कॉल रिकॉर्ड करते हैं
To continue in English, press
This call is now being recorded.
तो इस तरीके का एक अनाउंसमेंट देखने के लिए मिलता है कि कॉल रिकॉर्डिंग जो है वो शुरू हो चुकी है और क्योंकि ये दोनों तरफ सुनाई देता है तो ज्यादा हेल्पफुल ऑप्शन ये नहीं है। सेटिंग्स में अगर आप चले जाएंगे तो वाईफाई के अंदर एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको वाईफाई प्रेफरेंसेस के अंदर देखने के लिए मिलता है, जो कि है auto switch to mobile data. जब भी आपका वाईफाई अच्छे से नहीं चल रहा या फिर इंटरनेट पे कनेक्ट नहीं कर पा रहा तो फोन ऑटोमेटिकली मोबाइल डाटा पर स्विच कर जाएगा और आपको एक बेहतर नेटवर्क प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा। उसी के साथ सेटिंग्स के अंदर मोर कनेक्शंस के अंदर आपको कास्ट स्क्रीन का ऑप्शन भी मिल जाता है।
अगर आप अपने फोन की डिस्प्ले को किसी और स्मार्ट डिवाइस पर कास्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करके एनेबल वायरलेस डिस्प्ले एनेबल कर सकते हैं और यहाँ पर आपको सारी ऑप्शंस मिल जाएंगी। सेटिंग्स के अंदर साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन आपको टच वाइब्रेशन का देखने के लिए मिलता है, जिसकी मदद से आप एक, एक तरीके का हैप्टिक फीडबैक एनेबल कर सकते हैं। और इस फोन में जो नॉर्मल फोन्स में रहता है उससे थोड़ा सा बेहतर हैप्टिक फीडबैक का एक्सपीरियंस मुझे लगा। उसी के साथ साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको डीटीएस साउंड और साउंड एनहेंसमेंट का फीचर भी मिल जाता है। मैं आपको बता दूं कि इस फोन में कोई भी डेडिकेटेड स्पीकर नहीं है, ये ईयरपीस वाला जो स्पीकर है इसी को as a loud speaker use किया जाता है। तो यहाँ पर अगर आप साउंड एनहेंसमेंट में इस ऑप्शन को एनेबल रखेंगे तो थोड़ा सा वॉल्यूम जो है वो बढ़ जाएगा। उसी के साथ डीटीएस साउंड की मदद से आप यहाँ पर इक्वलाइजर का यूज भी कर पाएंगे। सेटिंग्स के अंदर अगर आप डिस्प्ले के अंदर चल जाते हैं तो यहाँ पर आपको आई केयर का मोड भी मिल जाता है, जिसको रीडिंग मोड भी आप बोल सकते हैं। अगर आप फोन को लंबे टाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर रीडिंग वगैरह करते हैं अपने फोन के ऊपर, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आई केयर मोड को ऑन आप कर सकते हैं। यहां से आप इंटेंसिटी कंट्रोल कर सकते हैं कि कितना येलोइश टिंट आपको अपने फोन में देखना है, और बेसिकली ब्लू लाइट जो कि आपकी आंखों के लिए काफी ज्यादा हार्मफुल होती है उसको आप इस मोड की मदद से कम कर सकते हैं। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर ही नीचे आपको status bar network speed display का ऑप्शन भी मिलता है। यहाँ पर स्टेटस बार में अगर आप रियल टाइम नेटवर्क स्पीड देखना चाहते हैं, जो कि आप बैटरी परसेंटेज के साथ यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो यहाँ पर इस ऑप्शन को आप एनेबल कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप प्राइवेसी के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको शो पासवर्ड्स का मिलता है। बेसिकली पासवर्ड प्राइवेसी आप एनेबल कर सकते हैं, जैसे पीसी में अगर आप कोई पासवर्ड एंटर करते हैं तो आपको करेक्टर्स शो नहीं होते जो भी आप टाइप कर रहे हैं, लेकिन फोन में जब आप पासवर्ड टाइप करते हैं तो एक एक करेक्टर शो होता रहता है कि आपने क्या टाइप किया। अगर आप चाहते हैं कि वो करेक्टर शो ना हो तो यहां से आप शो पासवर्ड्स को डिसेबल कर सकते हैं और पासवर्ड प्राइवेसी को एनेबल कर सकते हैं। इस फोन में आप फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से भी काफी सारी चीजें कर सकते हैं। उसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर सिक्योरिटी के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर के अंदर जाना होगा और यहां पर आपको सारे फंक्शंस की लिस्ट मिल जाएगी, जैसे कि आप ऐप लॉक के लिए इसको यूज कर सकते हैं, एक्स हाइड के लिए इसको यूज कर सकते हैं, या फिर सीन्स के अंदर, मतलब कि जब आपको कोई कॉल आ रहा है या फिर अलार्म जो है वो बज रहा है उस टाइम कॉल को एक्सेप्ट करने के लिए या फिर अलार्म को डिसमिस करने के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। सिक्योरिटी के अंदर ही आपको ऐप लॉक का फीचर भी मिल जाता है। अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को अपने फोन में लॉक करना चाहते हैं तो आपको जस्ट यहां से उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर देना है। इस ऐप लॉक को सेटअप करने के बाद उसी के साथ सेटिंग्स में अगर आप जाएंगे तो यहां पर आप चूज कर सकते हैं कि आपको फिंगरप्रिंट की मदद से या फिर फेस अनलॉक की मदद से ऐप लॉक को यूज करना है या नहीं, और ये सारी चीजें आप ऐप लॉक की मदद से यहां पर कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप पावर मैराथन के अंदर जाते हैं तो यहां पर भी कुछ इंटरेस्टिंग ऑप्शंस आपको दी गई हैं, जैसे कि पावर बूस्ट का एक ऑप्शन है। बेसिकली पावर बूस्ट को अगर आप एनेबल करेंगे तो आपका बैटरी लाइफ थोड़ा सा बढ़ जाएगा, लेकिन ये जो चीजें हैं वो ऑटोमेटिकली फोन जो है वो परफॉर्म कर देगा, मतलब कि डार्क थीम एनेबल कर देगा, ऑटोमेटिक ब्राइटनेस को एनेबल कर देगा, वाइब्रेशन को बंद कर देगा। तो काफी सारी ऐसी चीजें जिससे फोन जो है वो बैटरी सेव कर पाएगा, वो फोन ऑटोमेटिकली उन चीजों को अप्लाई कर देगा। पावर मैराथन के अंदर ही एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहाँ पर आपको बैटरी परसेंटेज का भी मिलता है। अगर आप स्टेटस बार के अंदर यहाँ पर बैटरी परसेंटेज भी देखना चाहते हैं कि कितना बचा हुआ है तो यहाँ से आप इस बैटरी परसेंटेज को एनेबल रख सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर अगर आप नोटिफिकेशन सेंटर के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन आपको अलाउ नोटिफिकेशन स्नूजिंग का मिलता है, जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल करके आपको दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आप नोटिफिकेशन को स्नूज कर सकते हैं, जिसका मतलब है कि अभी अगर आपको कोई नोटिफिकेशन आया लेकिन उस नोटिफिकेशन को आप दो घंटे या फिर चार घंटे बाद देखना चाहते हैं तो आप उसके ऊपर लॉन्ग टैप कीजिए और उसको स्नूज करके दो घंटे के लिए टाइम सेटअप कर दीजिए और दो घंटे बाद वो नोटिफिकेशन आपको दोबारा देखने के लिए मिल जाएगा। नोटिफिकेशन सेंटर के अंदर ही एक और अमेजिंग ऑप्शन आपको मैसेज स्प्लिट स्क्रीन का मिलता है। मतलब कि अगर आप अपने फोन में हॉरिजॉन्टल मोड में कोई वीडियो या फिर कोई गेम प्ले कर रहे हैं तो डायरेक्टली आपको जो मैसेज है वो इस तरीके के एक बबल की फॉर्म में आ जाएगा और अगर आप उसके ऊपर टैप करेंगे तो डायरेक्टली फोन उसको स्प्लिट स्क्रीन की फॉर्म में ओपन कर देगा। मतलब जो भी चीज आप कर रहे थे उसको ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करेगा और आप अगर आप मैसेज का जवाब देना चाहते हैं वो भी आसानी से दे पाएंगे। सेटिंग्स के अंदर सिस्टम नेविगेशन के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको जेस्चर नेविगेशन का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर आप जेस्चर्स की मदद से नेविगेट करना चाहते हैं, मतलब वो थ्री बटन नेविगेशन आपको नहीं चाहिए, तो ये जेस्चर नेविगेशन भी आप इस फोन में एनेबल कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर ही आपको गेम मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप गेमिंग अपने फोन में करना चाहते हैं तो आप गेम मोड और गेम असिस्टेंट को एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली कुछ सेटिंग्स आप कर पाएंगे जो कि डिफॉल्ट मोड में ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएंगी जब भी आप किसी गेम को ओपन करेंगे। दोस्तों सेटिंग्स के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग फीचर आपको सोशल टर्बो का भी मिलता है। सोशल टर्बो की मदद से आप व्हाट्सएप या फिर किसी भी मैसेजिंग वाली एप्लीकेशन के अंदर काफी सारी चीजें कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप व्हाट्सएप कॉल्स की वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं या फिर व्हाट्सएप की जो वीडियो कॉल्स होती हैं उसके अंदर वीडियो ब्यूटी मोड को एनेबल करना चाहते हैं, अपने खुद के स्टिकर्स बनाना चाहते हैं, उसी के साथ अगर आप चाहते हैं कि व्हाट्सएप के जितने भी स्टेटस हैं फोन जो है वो उनको स्टोर करता रहे कुछ पंद्रह दिन के लिए, पिछले पंद्रह दिन के स्टेटस आपको दिखते रहें, ये सारी चीजें आप इस सोशल टर्बो की मदद से कर सकते हैं। दोस्तों एक और अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको स्मार्ट असिस्टेंट के अंदर स्मार्ट पैनल के अंदर देखने के लिए मिलता है। मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि अगर आप किसी भी एच से स्वाइप करके होल्ड करते हैं तो आप ये स्मार्ट असिस्टेंट ऑन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको वर्चुअल वॉल्यूम स्लाइडर का मिलता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे और दोबारा से स्मार्ट पैनल को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक वर्चुअल वॉल्यूम स्लाइडर देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा अमेजिंग फीचर है और आज से पहले मैंने किसी भी फोन में ये चीज नहीं देखी। स्मार्ट असिस्टेंट के अंदर ही एक और अमेजिंग फीचर आपको एक्शन एंड जेस्चर का भी मिलता है। यहाँ पर आपको काफी सारे जेस्चर शॉर्टकट्स मिल जाते हैं, जैसे कि स्क्रीन ऑफ से अगर आप म्यूजिक को कंट्रोल करना चाहते हैं, डबल टैप करके स्क्रीन को वेकअप करना चाहते हैं, रेज टू ईयर मतलब कि जब भी आप फोन को कान के पास लेके आए फोन को ऑटोमेटिकली आंसर हो जाए, फ्लैश फॉर कॉल्स जब भी कोई कॉल आती है तो फ्लैश नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं, ये सारी चीजें आप यहाँ पर एक्शन एंड जेस्चर के अंदर से कर सकते हैं। एक और अमेजिंग फीचर यहाँ पर आपको वीडियो असिस्टेंट का भी दिया गया है, मतलब कि वीडियो वॉचिंग जो एक्सपीरियंस है उसको आप बेहतर करना चाहते हैं तो आप इसको एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली फोन जो है वो नोटिफिकेशंस वगैरह आपको फुल स्क्रीन के ऊपर नहीं दिखाएगा, अगर आपने वीडियो असिस्टेंट फीचर को इनेबल कर रखा है तो ये भी एक काफी अमेजिंग फीचर यहाँ पर दिया गया है। चलिए जल्दी से कैमरा के फीचर्स आपको एक्सप्लेन करता हूं दोस्तों। कैमरा का सबसे पहला अमेजिंग फीचर यहाँ पर वन हैंडेड मोड है। जब भी आप कैमरा को यूज करते हैं तो सबसे मुश्किल होता है ये ऊपर वाले आइकन्स को यूज करना। इस फोन में एक अमेजिंग ऑप्शन आपको दिया गया है, कहीं से भी इस तरीके से नीचे स्वाइप कीजिए और ये सारे आइकन्स आपके नीचे आ जाएंगे। और अगर आप एक हाथ से फोटो जो है वो कैप्चर करना चाहते हैं तो एक हाथ से ही इन ऑप्शंस को भी कंट्रोल कर पाएंगे। इस फोन में आपको स्लो मोशन का फीचर भी दिया गया है जो कि काफी अमेजिंग है। आप इस फोन में रियर कैमरा से स्लो मोशन शूट कर सकते हैं और जिस प्राइस रेंज में आता है ये फीचर आपको काफी अमेजिंग तरीके से दिया गया है। उसी के साथ यहाँ पर आपको ए आर शॉट का ऑप्शन भी मिल जाता है जो कि फ्रंट और रियर दोनों कैमरा पे आप यूज कर सकते हैं। बेसिकली ये जो स्नैपचैट वाले फिल्टर्स होते हैं, अगर आप किसी फेस को कैप्चर कर रहे हैं और ये फिल्टर जो है वो यूज करना चाहते हैं, वो चीज आप ए आर शॉट की मदद से कर सकते हैं। कैमरा के अंदर अगर आप सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको कस्टम वॉल्यूम कीज का देखने के लिए मिल जाता है। मतलब कि वॉल्यूम कीज की मदद से आप फोटो कैप्चर करना चाहते हैं या फिर जूम को कंट्रोल करना चाहते हैं, मतलब जूम इन या जूम आउट करना चाहते हैं, ये दोनों चीजें भी आप वॉल्यूम बटन की मदद से कर सकते हैं। और एक और अमेजिंग ऑप्शन यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर एज ए शटर का मिलता है। मतलब कि फोन में जो फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है इसको आप as a shutter button use कर सकते हैं। मतलब जस्ट आप इस फिंगरप्रिंट सेंसर के ऊपर टैप कीजिए और आपका फोटो जो है वो कैप्चर हो जाएगा। दोस्तों लास्ट फीचर मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस फोन में आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट का फीचर भी मिलता है, मतलब कि स्क्रॉल शॉट आप कैप्चर कर सकते हैं। अगर आप कोई भी नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल शॉट का ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप टैप करते हैं तो फोन में यहाँ पर आप इस तरीके से स्क्रॉल कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इतनी लंबी स्क्रीन को आप एक ही स्क्रीनशॉट में कैप्चर कर सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में यही था दोस्तों। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अमेजिंग लगा। अगर आप इस तरीके की और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।